Hello dear students, welcome to the another episode of fundamentals of computer. आज हम लोग सीखने वाले हैं components of computer system. Okay, so this is the important concept as far as the examination is concern. Computer components of computer system, computer system के अलग अलग कंपोनेंट्स कौन से कौन से हैं वो हम लोग देख लेते हैं आज, ठीक है। सो, यहाँ पे देखिए आप लोगों को कंपोनेंट्स में दिख रहे हैं, यहाँ पे आप दोनों मेमोरीज दिख रहे होंगे आप लोगों को, secondary memory and primary memory, ठीक है। दो टाइप्स की मेमोरी जनरली computer यूज़ करता है। computer में खुद में डेटा स्टोर कर सकता है, तो डेटा स्टोर करने के लिए computer के पास में मेमोरीज रहती है। तो सबसे पहली मेमोरी रहती है प्राइमरी मेमोरी और दूसरी मेमोरी रहती है सेकेंडरी मेमोरी, जैसे कि आप यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हो। एक बार देख लीजिए डायग्राम में, ठीक है। प्राइमरी मेमोरी वो मेमोरी रहती है जिसको हम जनरली रैम कहते हैं, रैंडम एक्सेस मेमोरी, ठीक है। और सेकेंडरी मेमोरी वो मेमोरी रहती है जिसको हम जनरली रोम कहते हैं, ROM read only memory. So random access memory में हम लोग जो है वो प्राइमरी मेमोरी में डेटा जो स्टोर कर सकते हैं वो टेम्पररी बेसिस पे करते हैं, ठीक है। जब हम रैम और रोम का डिफरेंशिएशन करेंगे तब आप लोगों को ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। लेकिन कंपोनेंट में आप लोगों को देखना है, सबसे पहला कंपोनेंट computer computer में कौन सा रहता है, computer सिस्टम में मेमोरी। मेमोरी का काम क्या रहता है, memory can store the data and it can use to store the data into the computer system. Computer system में कोई भी डेटा स्टोर करने के लिए आप लोगों को मेमोरी लगने वाली है, जो computer सेकेंडरी मेमोरी और प्राइमरी मेमोरी के रूप में काम करते हैं, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे आप लोगों को लेफ्ट हैंड साइड में दिख रहा होगा data commands and input unit. देखिए, जब तक आप computer को कोई भी इनपुट प्रोवाइड नहीं करेंगे तब तक computer कोई भी प्रोसेसिंग परफॉर्म नहीं कर पाएगा, ठीक है। जैसे कि आप लोगों ने लैपटॉप आप यूज़ करते हो या फिर मोबाइल फ़ोन आप यूज़ करते हो, डेस्कटॉप यूज़ करते हो, जब तक आप कोई भी पर्टिकुलर डेस्कटॉप आइकॉन पे या फिर कोई भी computer सिस्टम के अंदर कोई भी जगह पे जब तक आप क्लिक नहीं करेंगे तब तक कोई भी टास्क परफॉर्म नहीं होगी। आप जब उसको डबल क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, मिनिमाइज करेंगे, मैक्सिमाइज करेंगे, तो आप लोगों को इनपुट प्रोवाइड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो आप लोग, यहाँ पे आप लोगों को data and data and commands आप लोगों को प्रोवाइड करने हैं with the help of input unit. Input unit में आप लोगों को अलग अलग टाइप्स के इनपुट पता होंगे, ठीक है। जैसे कि कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, ये जनरली हम लोग इनपुट देने के लिए यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। तो इनपुट यूनिट की मदद से, इनपुट डिवाइसेस की मदद से हम लोग computer को इनपुट देते हैं, वो इनपुट computer सिस्टम लेता है, उसको मेमोरी के फॉर्म में उसको स्टोर करता है, ठीक है। उसके प्रोसेसिंग के लिए उसको स्टोर करता है, ठीक है, टेम्पररी या फिर परमानेंट बेसिस पे, और उसका जो आउटपुट यूनिट की मदद से जो है वो आप लोगों को रिजल्ट प्रोवाइड करता है, ठीक है। जैसे कि आप लोग किसी भी चीज़ के ऊपर डबल क्लिक करेंगे, अगर आप किसी भी फाइल्स के ऊपर डबल क्लिक करेंगे तो वो फाइल्स आपके सामने ओपन हो जाती है। तो जब वो ओपन हुई जो फाइल है वो आप लोगों का रिजल्ट है, वो आप लोगों का आउटपुट है, ठीक है। तो जब आप उसको डबल क्लिक करेंगे with the help of mouse, तो इनपुट यूनिट की मदद से आप लोगों ने उसको ओपन किया हुआ है, और जो ओपन की हुई फाइल है वो लगी रहती है आप लोगों का रिजल्ट्स। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे रिजल्ट्स, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोगों का रहता है डेटा कमांड्स। डेटा कमांड्स हम लोग इनपुट यूनिट की मदद से computer सिस्टम को प्रोवाइड करते हैं।
जो computer सिस्टम उसको आप प्रोसेसिंग करने के बाद आउटपुट यूनिट की मदद से आप लोगों को रिजल्ट प्रोवाइड करता है। रिजल्ट कौन प्रोवाइड कर रहा है आप लोगों को? मॉनिटर। सो मॉनिटर क्या है आप लोगों का? आउटपुट डिवाइस। अगर आप लोग उसकी प्रिंट लेना चाहते हो पेजेस के ऊपर तो प्रिंटर की मदद से हम लोग उसका जो है वो प्रिंट ले सकते हैं। तो मॉनिटर, प्रिंटर ये आउटपुट डिवाइसेस है, कीबोर्ड, माउस ये इनपुट डिवाइसेस है, ठीक है। आउटपुट डिवाइस और इनपुट डिवाइस ये दोनों को आप लोगों को डिफरेंशिएट करना है। तो input unit, output unit and then memory, ठीक है। उसके बाद में सबसे इंपॉर्टेंट जो कंपोनेंट रहता है वो कंट्रोल यूनिट रहता है, सी you control unit जिसको हम बोलते हैं, और अलग और एक कंपोनेंट कंपोनेंट है जिसको हम लोग अरिथमेटिक लॉजिकल यूनिट बोलते हैं, अरिथमेटिक लॉजिकल यूनिट। तो यहाँ पे अरिथमेटिक लॉजिकल यूनिट में अलग अलग तरीके, अलग अलग जो टास्क परफॉर्म करते हैं अरिथमेटिक लॉजिकली, वहाँ पर हम लोग उसको दे सकते हैं, ठीक है। सीपीयू सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ठीक है। तो ये जो आप लोगों का रहता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ये एक्चुअली आप लोगों के computer सिस्टम का जो मेन वर्किंग एरिया है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। सीपीयू में बेसिकली दो टाइप में उसको डिवाइड किया जाता है सीपीयू को, एक रहता है एएलयू और दूसरा रहता है सीयू, ठीक है। सीयू इसका पूरा नाम कंट्रोल यूनिट है। इसके द्वारा computer के सिस्टम को नियंत्रित करने की कार्य करती है। यह यूनिट सीपीयू की महत्वपूर्ण यूनिट होती है, ठीक है। एएलयू इसका नाम पूरा अरिथमेटिक लॉजिकल यूनिट है। यह computer की प्रमुख यूनिट होती है। इसके द्वारा computer में सभी गणितीय एवं लॉजिकली कार्य किए जाते हैं, ठीक है। जैसे कि अरिथमेटिक मीन्स जो गणितीय रहते हैं, ठीक है, जैसे कि आप लोगों को एडिशन करना है, मल्टीप्लिकेशन करना है, जो भी टास्क परफॉर्म करनी है अरिथमेटिकली वो यहाँ पे दिए जाते हैं, ठीक है। लॉजिकली भी आप लोगों को यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है, ठीक है। और यह प्रोसेसर के अंदर होता है, अरिथमेटिक लॉजिकल यूनिट ये प्रोसेसर के अंदर होता है, ठीक है। मेमोरीज computer में दो प्रकार की मेमोरीज होती है, जैसे कि मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बताया हुआ है, primary memory and secondary memory. Primary memory computer यह मेमोरी मेन मेमोरी होती है, यह मेमोरी अस्थायी मेमोरी होती है, इसकी स्पीड लगभग प्रोसेसर के बराबर होती है, यह साइज में छोटी एवं महँगी होती है। रैम एंड रोम computer की प्राइमरी मेमोरी होती है, ठीक है। सो रैम एंड रोम आप लोग जो है वो प्राइमरी मेमोरी इसको कह सकते हैं, ठीक है। ये इसकी प्रोसेसिंग स्पीड प्रोसेसर के बराबर ही होती है, ठीक है, ये प्रोसेस कर सकता है अच्छे से। और इसकी जो इसकी साइज़ बहुत छोटी होती है, लेकिन ये जो है वो बहुत कॉस्टली होते हैं, ठीक है। जनरली हम लोग हमारे computer सिस्टम में या फिर लैपटॉप में या फिर मोबाइल हैंडसेट में हम लोग रैम का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, रैंडम एक्सेस मेमोरी का। तो ये रैम और रोम जो है वो प्राइमरी मेमोरीज रहते हैं, ठीक है। देन सेकेंडरी मेमोरी, यह computer की स्थायी मेमोरी होती है, ठीक है। ये अब यहाँ पे देखिए, ये प्राइमरी मेमोरी जो है वो अस्थायी मेमोरी रहती है, लेकिन सेकेंडरी मेमोरी जो है वो स्थायी मेमोरी रहती है।
ठीक है? मीन्स ये टेम्पररी बेसिस पे काम करते हैं प्राइमरी मेमोरी जनरली, ठीक है? और ये परमानेंट तरीके से काम करते हैं। इसकी स्पीड प्राइमरी मेमोरी से कम होती है, यह साइज़ में बड़ी एवं सस्ती होती है। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा कि आप लोग अगर लैपटॉप या फिर computer लेते हो या फिर मेमो मोबाइल हैंडसेट भी लेते हो, मोबाइल हैंडसेट भी एक प्रकार का computer ही है। तो आप लोग आपके computer सिस्टम में या फिर मोबाइल हैंडसेट में आप लोग सिक्स जी बी की रैम, एट जी बी की रैम लेते हो, लेकिन उसका इंटरनल रहता है वो one twenty eight, two fifty six G B of ROM रहता है, ठीक है? तो उसका जो डेटा स्टोर करने की जो कैपेसिटी रहती है, जो हम लोग उसको सेकेंडरी मेमोरी कहते हैं, वो जनरली सस्ते होते हैं, ठीक है, लेकिन इसकी साइज़ बड़ी होती है, ठीक है। computer में सेकेंडरी मेमोरी के तौर पर हाई स्पीड टेप आदि का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। देन इनपुट यूनिट computer के यूनिट जिसके द्वारा डेटा और कमांड computer को इनपुट किया जाता है, जिसको हम इनपुट यूनिट कहते हैं, ठीक है। जैसे कि कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, स्कैनर हो गया, ठीक है। और ये आउटपुट यूनिट जो रहते हैं, जिसके द्वारा हम डेटा को जो है वो प्रोसेसिंग के बाद जो है प्रोसेस के बाद जिसकी सहायता से उसका परिणाम डिस्प्ले किया जाता है, उसको बोलते हैं हम आउटपुट यूनिट, जैसे कि प्रिंटर, मॉनिटर, साउंड आदि, ठीक है। जैसे कि मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बताया कि इनपुट यूनिट की मदद से हम लोग इनपुट देते हैं computer को, क्योंकि जब तक आप उसको इनपुट नहीं देंगे तब तक वो प्रोसेसिंग नहीं कर पाएगा। तो कीबोर्ड, माउस, स्कैनर ये इनपुट डिवाइस हो गया। और डेटा प्रोसेस करने के बाद जिस जिस यूनिट की मदद से आप लोग उसको देख सकते हो उसको हम आउटपुट यूनिट कहते हैं, जैसे कि प्रिंटर, मॉनिटर, साउंड, ये हो गया आपके लोगों के आउटपुट यूनिट, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए, मेमोरी को उसने डिफ्रेंशिएट किया हुआ है प्राइमरी मेमोरी को रैम एंड रोम में, ठीक है। यहाँ पे रैम के अलग अलग टाइप दिए हुए हैं, ठीक है, S D RAM, D RAM, dynamic RAM, ठीक है। उसके बाद में एन वी रैम। तो इसको रैम और रोम को हम अच्छे से ऑल दूसरे वीडियोस में हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे या फिर इलेबोरेट करेंगे। रोम में P ROM, E P ROM, E E P ROM, programmable read only memory, erasable programmable read only memory, electronically erasable programmable read only memory, तो इसके अलग अलग वो टाइप रहते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे उसको और अच्छे तरीके से रैम को, मेमोरी को जो है वो डिफ्रेंशिएट किया गया, ठीक है। सो बेसिकली हम लोगों को इस टॉपिक में पढ़ना था components ऑफ computer, ठीक है। तो ये रहे आप लोगों के कंपोनेंट। सबसे पहला input unit, then memory, then output unit, control unit, arithmetic logical unit and central processing unit. So these are the important components of the computer system. समझ में आ गया आप लोगों को? सो, ये computer के कंपोनेंट्स हैं जो आप उसको आप अलग-अलग तरीके से यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये रहे आप लोगों के कंपोनेंट्स, जैसे कि control unit, arithmetic logical unit, memory, input unit and output unit. तो ये आप लोगों को ध्यान में रखने पड़ेंगे, ठीक है। Thank you.